तो फेंड्स देखी आप लोग जैसे देख रहे हैं कि पीराहल इंटरप्राइस दो तीन दिन से बहुत ही उपर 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 जा रहा है मनलब करीब करीब मालोग 5% 7% हैं ऐसे जा रहा है तो यह क्यों जा रहा है आप में सोचा है यह इसलिए जा रहा है कि कल ही NBFC में एप्रूबल दे दिया है कि यह कंपणी दीमर्ज होगी मतलब इस कंपणी में से दो कंपणी वनेंगी एक तो PEL पीरावल इंटरप्राइस लिम्टेट और दूसरी वनेगी इसका एक जो फार्मा का सेक्टर है उसकी दूसरी कंपणी वनेगी PPL पीरावल फार्मा लिम इस दिन उनका quarterly result आ रहा है तब तक वो इसको final कर देंगे तो मित्रो यह बहुत ही important news है और आप देखिए कहीं न कहीं आप लोग समझ जाए कि जब डिमर्जर होता है किसी कंपणी का और न्यूज मार्केमेंट आती है तो वो सिहर कहां से कहां भागता है और एक बात बता द आउट हाईए और वीडियो पर लाइक करिए सेर करिए मैं आपसे अगली वीडियों फिर्मता हूं तब तक कि लिए जय हैं जय वारत